नमस्कार, टीसीएच पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं ashok kumar pandey। लड़ाई की जब बात आती है, मारपीट लड़ाई की, तो आपके दिमाग में क्या आता है? जीन्स टी शर्ट पहने हुए, जीन्स शर्ट पहने हुए या पजामा वजामा पहने हुए लोग लड़ रहे हैं, एक दूसरे के बाल खींच रहे हैं, एक दूसरे को मार रहे हैं, पंच लगा रहे हैं, दांत तोड़ रहे हैं, कोई जमीन पर गिर रहा है, कोई गालियां दे रहा है, वगैरह वगैरह। लेकिन कल मालदीव की संसद में जो कुछ हुआ वो बेहद मजेदार था। सारे लोग बढ़िया सूट टाई पहने हुए थे और जबरदस्त लड़ाई चल रही थी। कोई किसी की टांग खींच रहा था, कोई किसी को पंच मार रहा था। हालत यह हुई है कि दो लोग हॉस्पिटल चले गए हैं। अब मालदीव में हलचल हो और हिंदुस्तान में उसकी गूंज ना सुनाई दे, यह तो संभव नहीं है। तो दुनिया भर के अखबारों ने भले मालदीव की इस घटना को कोई खास महत्व नहीं दिया, लेकिन हिंदुस्तान के लगभग सारे अखबारों ने, कल यूट्यूब चैनल पे वीडियोस भी आ गए, और लगभग सारे अखबारों ने मालदीव की इस घटना को नमक मिर्च लगाकर पेश किया। और जैसे कि वो मजे ले रहे हो कि लो, हिंदुस्तान का तुम विरोध कर रहे थे, भारत का विरोध कर रहे थे, तो अब तुम्हारे संसद में लात और जूते चल रहे हैं। अब लात और जूते तो चले हैं, इसमें तो कोई दो राय है नहीं। वीडियो आप देख ही रहे हैं, लात जूते चल रहे हैं, संसद के अंदर चल रहे हैं। बढ़िया कोट टाई लगाए हुए सांसद लोग जो हैं एक दूसरे की टांग खिंचाई कर रहे हैं, पंच मार रहे हैं, वगैरह वगैरह वगैरह। ये सब हुआ क्यों? दरअसल आप जानते हैं कि मुइज्जू वहां के राष्ट्रपति चुन तो लिए गए, आ, दो पार्टियां थीं जिन्होंने मिलकर चुनाव लड़ा था, Progressive Party of Maldives and People's National Congress. इन दोनों पार्टियों ने, इन दोनों पार्टियों को भारत विरोधी और प्रो चाइनीज माना जाता है कि दोनों पार्टियां चाइना के बहुत करीब हैं। तो पीपुल्स नेशनल कांग्रेस के जो लीडर थे, पहले भी वो रहे हैं राष्ट्रपति, तो उनके ऊपर करप्शन का आरोप था और करप्शन के आरोप में भाई जेल में है, तो वो बन नहीं सकते थे राष्ट्रपति। इसीलिए पीपुल्स पार्टी ऑफ मालदीव्स के जो मुइज्जू साहब हैं वो बने राष्ट्रपति। अब राष्ट्रपति तो बन गए, लेकिन वहां की जो संसद है उस संसद के अंदर जो विपक्ष है एमडीपी, उसकी मेजॉरिटी है। मतलब राष्ट्रपति आप चुन लिए गए, लेकिन अभी संसद के अंदर जो संसद सदस्य होते हैं वो एमडीपी के ज्यादा हैं। तो राष्ट्रपति महोदय चाहते थे अपने चार मंत्रियों के लिए कैबिनेट अप्रूवल, यानी उन्होंने मंत्रिपरिषद अपनी बनाई, उसमें चार लोगों के नाम पर अभी सहमति नहीं बन पाई थी। वो तो चाहते थे कि ये चार लोग मंत्रिमंडल में हों, लेकिन जो विपक्ष था वो ये नहीं चाहता था कि ये चार लोग मंत्रिमंडल में हों। ये चार लोग कौन से हैं? जनरल अहमद उस्मान हैं, डॉक्टर अली हैदर हैं, डॉक्टर मोहम्मद शाहीम अली सैयद हैं जिनको इस्लामिक मामलों का मंत्री बनाया गया है, और अटॉर्नी जनरल हैं अहमद उस्मान। इन चारों लोगों को लेकर बवाल था संसद के अंदर। अब जो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर हैं वो भी विपक्ष के हैं, तो एक ऐसी स्थिति थी कि संसद जो थी उसमें विपक्ष का बहुमत था, विपक्ष के स्पीकर थे, विपक्ष के डिप्टी स्पीकर थे और विपक्ष नहीं चाहता था कि इन चार लोगों को मंत्रिमंडल में शामिल करे मोइजू। तो विपक्ष ने तो विपक्ष ने शोर शराबा किया। ऐसा ही होता है, सारी दुनिया में होता है। लेकिन बड़ी बात यह हुई कि मोइजू की पार्टी और जो उनकी सहयोगी पार्टी है उसके लोगों ने विपक्ष के कई सांसदों को अंदर आने ही नहीं दिया। वो अंदर नहीं आएंगे तो वोटिंग में भाग नहीं ले पाएंगे, वोटिंग में भाग नहीं ले पाएंगे तो मोइजू अपने मन की कर पाएंगे। ये पूरी की पूरी प्लानिंग थी। इसी का विरोध करने जो संसद के अंदर लोग थे विपक्षी पार्टी के, वो पहुंचे और पहुंचे तो फिर जो कहते हैं झूमा झटकी हुई, मार पिटाई हुई, सारा कुछ हुआ और तमाशा सारी दुनिया ने देखा। ये तो वो चीज है जो हम सब लोगों ने देखा, लेकिन इसके पीछे जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दरअसल जो विपक्षी पार्टी है वो भारत की समर्थक रही है। भारत के साथ मालदीव के लंबे रिश्ते हैं, ये सब मैं बता चुका हूं आपको। आपको मैं बता चुका हूं कि राजीव गांधी के समय भारत ने मालदीव में एक बड़ा तख्ता पलट होने से रोका था, जब वहां के कुछ लोग, वहां के कुछ पूंजीपति जो थे, कैपिटलिस्ट थे, वो श्रीलंका की सहायता से वहां पर सत्ता पलट करना चाहते थे। तब अचानक राजीव गांधी को मदद मांगने के लिए जब फोन किया गया वहां के राष्ट्रपति द्वारा, तो राजीव गांधी ने तुरंत मदद भेजी, हमारी सेना वहां पर गई, जो तख्ता पलटना चाहते थे उनको खत्म किया गया और उसके बाद मालदीव में सत्ता बची रही। और इसकी वजह से मालदीव भारत की बेहद इज्जत करता है। मालदीव के अंदर भारत ने काफी मदद बाद में भी पहुंचाई है, यहां तक कि कोविड के टाइम में मोदी जी ने भी काफी मदद पहुंचाई है। और उसके बदले में वहां पर भारतीय सेना का एक छोटा सा कंटिंजेंट है। अब इस सेना के रहने से मालदीव को फायदा यह है कि वहां के ऑपरेशंस में मालदीव की वो मदद करता है, और भारत का फायदा यह है कि वो एक स्ट्रेटेजिक पॉइंट है, तो वहां से मिडिल ईस्ट और बाकी सारी जगहों पर नजर रखी जा सकती है। यह अभी तक का इक्वेशन था और इसीलिए ऐसा था कि जो भी नया राष्ट्रपति चुना जाता था वो कर्टसी काल में सबसे पहले भारत आता था। लेकिन इस बार मोइजू जो चुने गए वो भारत विरोध पे चुने गए, तो जाहिर तौर पे विपक्ष जो था वो भारत समर्थक था, मोइजू जो थे वो भारत के विरोधी थे, तो इंडिया आउट के नारे पे मोइजू चुने गए। अभी हाल में वो चाइना होकर लौटे हैं और चाइना के साथ कई सारे समझौते करके लौटे हैं। और वही समय था जब हमारे पीएम लक्षद्वीप गए हुए थे, लक्षद्वीप से उनकी बड़ी खूबसूरत तस्वीरें आई थीं और फिर हमारे यहां की ट्रॉल गैंग ने शुरू कर दिया था कि मालदीव का बायकॉट करो, लक्षद्वीप जाओ। आप, आप जानते हैं कि एक एजेंसी जो टिकट वगैरह, एयर टिकट वगैरह बुक कराती है, उसने बाकायदा यह कह दिया कि हम मालदीव की फ्लाइट्स का टिकट बुक नहीं करेंगे। यह सारा तमाशा हुआ। उधर मालदीव के कुछ मिनिस्टर्स ने आपत्तिजनक बयान दिए हमारे प्रधानमंत्री के बारे में, जिसके बाद फिर बवाल हुआ। हमारे यहाँ के जो वहां पर एम्बेसी है हमारी, उस एम्बेसी के लोग गए, उन्होंने बाकायदा अपना प्रतिरोध दर्ज कराया, उसके बाद उनके इस्तीफे हुए, ये सारा तमाशा हुआ। लेकिन मोइजू चाइना जाकर स्पेशली ये कहते हैं कि हम किसी ताकत के सामने झुकेंगे नहीं, नंबर वन, और ये कि चाइना हमारे यहां टूरिस्ट भेजने के लिए कोशिश करे, यानी भारत की जगह चाइना से टूरिस्ट आए, बाकी जगहों से टूरिस्ट आए, इसकी कोशिश मोइजू ने की और कहा कि हम भले छोटे देश हैं लेकिन कोई हमें अपने तरीके से चला नहीं सकता है। ये सीधे सीधे भारत के ऊपर हमला था। तो जब भारत के ऊपर वो लगातार हमला कर रहे हैं तो वो जनता तो खुश होगी जिसने आउट इंडिया पर सारा का सारा इनको वोट दिया है। लेकिन जो विपक्ष है वो भारत समर्थक है, उसका ये कहना है कि ऐतिहासिक तौर पर भारत ने लगातार हमारी मदद की है, भारत ने यहां इन्वेस्टमेंट किया है, यहां के टूरिज्म को डेवलप करने में, यहां के फिशरीज को डेवलप करने में, यहां के बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने में भारत ने बहुत मदद की है, पैसा लगाया है, सारा कुछ किया है, और भारत के खिलाफ इस तरह से जाना हमारे देश के लिए खतरनाक हो सकता है। ये विपक्ष का कहना है। मोइजू चाहते हैं भारत की जगह चाइना को लाया जाए। अच्छा, भारत के लिए चिंता की बात यह है कि अगल बगल के सारे देशों में अगर चाइना का प्रभाव बढ़ता जाएगा, हम जानते हैं भूटान में चाइना का प्रभाव बढ़ गया है, हम जानते हैं नेपाल में चाइना का बहुत प्रभाव है, पाकिस्तान तो चाइना का दोस्त है ही, श्रीलंका के अंदर चाइना का हस्तक्षेप बहुत बड़ा है, बांग्लादेश के अंदर चाइना का हस्तक्षेप बहुत बड़ा है, तो हमारे आसपास जितने भी पड़ोसी देश हैं उन सब में चाइना अपना हस्तक्षेप लगातार बढ़ा रहा है। अब मालदीव में भी अगर चाइना का हस्तक्षेप बढ़ जाएगा, जहां भारतीय सैनिक हैं उसकी जगह चाइना के सैनिक होंगे, तो ये भारत के स्ट्रेटजिक जो लिहाज होता है, जो स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट हमारे होते हैं, उसके खिलाफ होगा। तो भारत के लिए तो नुकसानदायक है ही। विपक्ष ये कह रहा है कि भारत जितनी मदद हमारी करता था, अब अगर चीन से हम वो मदद लेंगे तो हमारे लिए वो अच्छा नहीं होगा, क्योंकि भारत लंबे समय से हमारी मदद कर रहा है, भारत के साथ हमारे एक रिश्ते बने हैं, उसको तोड़ना नहीं है। तो इस पूरी घटना के पीछे सच तो यही है कि भारत विरोध और भारत समर्थन का मामला सबसे बड़ा है। लेकिन इसके साथ साथ यह भी है कि डेमोक्रेसी सारी दुनिया में ऐसे ही फंक्शन कर रही है। यह पहली बार नहीं हुआ है कि मालदीव के संसद में हमने मारपीट का दृश्य देखा है। ऐसे दृश्य हम बहुत जगह देख चुके हैं, यहां तक कि अपने यहां भी संसद में, लोकसभा में तो नहीं, लेकिन विधानसभाओं में इस तरह के दृश्य हमको बहुत देखने को मिले हैं। ये लोग जो चुन के जाते हैं जनता की तरफ से, जो बढ़िया सूट टाई पहनते हैं, हमारे यहां बढ़िया कुर्ता पजामा पहनते हैं और सारा कुछ करते हैं, संसद में जब इस तरह से लड़ते हैं तो समझ में आता है कि सड़क पे जो लोग हैं उनसे ये बहुत अलग नहीं है। ये तो खैर अलग बात हुई। मूल बात यह है कि मुझे ऐसा लगता है कि मालदीव के अंदर यह लड़ाई जल्दी थमने वाली नहीं है।
क्योंकि अभी कुछ दिन पहले डेडलाइन बाकायदा जारी की है मोइजू ने भारत के लिए अपने सैनिक वापस बुलाने को। भारत ने अभी इस पर कोई खास रिएक्ट नहीं किया है और यह बहुत संभव है कि डेडलाइन पूरी करे भारत, अपने सैनिक वापस बुला ले। ऐसे में चाइना वहां पर अपने सैनिक लगाएगा। अगर चाइना वहां पर उन सारी जगहों पर कब्जा कर लेगा जहां अभी तक भारत है, तो यह भारत के लिए बहुत खतरनाक होगा। इसलिए अगर भारत विपक्ष के वहां, वहां जो विपक्ष है उसकी सहायता कर भी रहा है, तो यह बहुत स्वाभाविक है। अपने हितों की रक्षा करना इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में हर देश के लिए बहुत जरूरी होता है। एक और बात मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले मोइजू गए कैरो, मिस्र, उसके बाद वो इजिप्ट भी गए, आसपास के अरब देशों में यूएई गए, वो बाकी सारी जगहों पे गए। यानी अरब देशों के साथ वो अपना रिश्ता अच्छा करना चाहते हैं। अब अरब देशों की कंडीशन ये है, अभी कल वहां पर तीन अमेरिकी सैनिक मारे गए हैं। अमेरिका कह रहा है ईरान ने मरवाया है, जॉर्डन कह रहा है हमारी सीमा में नहीं मरे हैं, सीरिया में मरे हैं। सीरिया में अमेरिका का लीगल पोर्ट नहीं है, लीगल कोई चौकी नहीं है, यानी कि सीरिया में अगर मरे हैं तो वहां पर यह साबित हो रहा है कि अमेरिका के सैनिक इलीगल रूप से थे। यमन की लड़ाई चल ही रही है, इजिप्ट और इजराइल के बीच में तनातनी हो गई है, और जिस तरह की स्थितियां बन रही हैं ऐसा लगता है कि खाड़ी के देशों में आने वाले समय में बड़ी लड़ाई हो सकती है। अब इसको जोड़ के देखें हिंदुस्तान और चीन से। चीन जहां अरब देशों के साथ, आप कहें ईरान के साथ खास तौर पे पूरी ताकत के साथ खड़ा है, लगातार ईरान के समर्थन में बयान दे रहा है, वहीं भारत ईरान के समर्थन में तो नहीं है, लेकिन एस जयशंकर अभी ईरान गए थे, बड़ी खूबसूरत तस्वीरें आई और उन्होंने कहा ईरान से हमारे पुराने रिश्ते, यानी भारत भी ईरान के साथ अपने रिश्ते ठीक-ठाक करने की कोशिश कर रहा है। प्रॉब्लम यह है कि इजराइल के साथ जितनी एकजुटता भारत पहले दिखा चुका है और जिस तरह से अमेरिका के दबाव में झुकता रहा है, ऐसा लगता नहीं है कि अगर अरब में कोई युद्ध होता है तो भारत कोई बड़ा स्टैंड ले पाएगा। वहीं चाइना वहां पर बड़ा स्टैंड ले पाएगा, यानी मालदीव अगर चाइना के करीब जाता है तो अमेरिका के खिलाफ अपने आप हो जाएगा। अब जरा सा देश, जरा सी पॉपुलेशन अगर वो अमेरिका को दुश्मन बना लेता है और निश्चित तौर पे अगर वो अमेरिका के खिलाफ जाएगा तो खाड़ी में जो अमेरिका के सहयोगी हैं वो भी उसके अच्छे दोस्त तो नहीं बन पाएंगे। तो मोइजू के लिए भी इतना आसान नहीं है हिंदुस्तान से चाइना की तरफ स्विच कर पाना। यह अलग बात है कि चाइना बड़ी तेजी के साथ एक विश्व ताकत बन के उभरा है और हो सकता है मोइजू ये सोच रहे हों कि ये जो नई विश्व ताकत बन रही है, जो आने वाले समय में अमेरिका की जगह ले सकती है, उसके करीब रहना हमारे लिए ज्यादा फायदेमंद होगा। लेकिन ये सब तो आने वाला वक्त बताएगा कि क्या ज्यादा फायदेमंद होगा, क्या कम फायदेमंद होगा। अभी तो संसद के भीतर जो ये लड़ाई देखी है आपने, जिसके बाद स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ बाकायदा मुइज्जू की पार्टी जो है वो अविश्वास प्रस्ताव लाई है। वो ये बताती है कि मालदीव की पॉलिटिक्स में अभी बहुत सारा खेल बाकी है, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं। हिंदुस्तान और चाइना उसमें किस तरह से इंटरफियर करते हैं, किस तरह से अपने हितों की रक्षा करते हैं, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन ये तो अफसोसनाक है ही कि टाई सूट पहनकर संसद के अंदर मालदीव के सांसद जिस तरह से लड़ रहे थे, उसने मालदीव को पूरी दुनिया के सामने हंसी का पात्र बनाया है। अब एक तरफ सारे पड़ोसियों के साथ चाइना के रिश्ते बेहतर होते जा रहे हैं। बांग्लादेश में चाइना है, भूटान में चाइना है, नेपाल में चाइना है, पाकिस्तान में चाइना है, श्रीलंका में चाइना है, मालदीव में भी चाइना घुस गया। और दूसरी तरफ चाइना लगातार भारत को एक दुश्मन मुल्क की तरह ट्रीट कर रहा है। चाहे हमारे लोग कुछ भी कहें, लेकिन सच्चाई यही है कि वो लगातार जमीनें दबाता जा रहा है, लगातार अपनी सीमा बढ़ाता जा रहा है और भारत के साथ जो उसके रिश्ते हैं वो दुश्मनाना ज्यादा दिखते हैं, दोस्ताना कम दिखते हैं। ये अलग बात है कि प्रधानमंत्री मोदी सबसे अधिक बार चीन जाने वाले मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री हैं। ये अलग बात है कि चाइना के स्टेट हेड जब आए थे तो बाकायदा उनको झूला झुलाया गया था। ये अलग बात है कि इंटरनेशनल मंच पे बड़े जोर से जाके मोदी जी मिलते हैं चाइना के प्रीमियर से, लेकिन सब मिला जुला के चाइना के साथ भारत के रिश्ते अच्छे नहीं हैं। तो मालदीव में कोई और मुल्क आया होता तो शायद भारत को उतनी चिंता नहीं होती, लेकिन चाइना का मालदीव में आना यानी चारों तरफ एक दुश्मन मुल्क जो हमारा है, जिसको भले हम घोषित ना करें कि यह दुश्मन है कि नहीं है, लेकिन दुश्मनाना रिश्ता जिसके साथ हमारा बनता जा रहा है, वो चारों तरफ से जिस तरह से हमको घेर रहा है, चारों तरफ जो हमारे पड़ोसी हैं वहां अपना असर बढ़ा रहा है, वो भारत के लिए चिंता की बात तो है ही। तो आज के लिए इतना ही, बहुत शुक्रिया। आप मेरे बगल में एक बार कोड देख रहे होंगे, ये बार कोड स्कैन करके आप सीधे हमसे जुड़ सकते हैं, हमारे मेंबर बन सकते हैं। आप हमारे मेंबर बनेंगे, हमारी वीडियो को दूर तक पहुंचाएंगे, हमारे साथ खड़े होंगे, तो जैसा मैं कहता हूं, हम लगातार कैमरे और सत्ता की आंख में आंख डालकर सच कह सकेंगे। बहुत शुक्रिया।